आपके शरीर से धात निकल रही हो, पेशाब से जब पेशाब करते हैं तो लास्ट में पतला धार जैसे बन जाता है, निकलने लग जाता है, नाइट फॉल हो जाता है, तो ये उसको बहुत ही गाढ़ा करने के लिए। नमस्कार भाई बहनों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी ज़िंदगी में। तो आज आइए फिर मैं एक नई जड़ी बूटी की बेल है ये, ये देख लीजिए, पहचान लीजिए अच्छी तरीके से, शायद पहचानते भी हों इसको। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये बेल जो है आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक जड़ी बूटी का काम करती है ये, और बहुत बढ़िया जड़ी बूटी है ये, आयुर्वेद में इसका प्रमाण है। तो आप ये पहचान लीजिए, और ये आपके स्वास्थ्य में, शरीर के लिए बहुत ही ताकतवर और तासीर में ठंडी, और किसी भी प्रकार से धात पड़ रही हो, आपके शरीर से धात निकल रहा हो, लौह तत्व निकल रहा हो, या लिकोरिया की शिकायत हमारी माताओं बहनों को हो, ताकतवर है। और इसकी पत्तियां, इसकी पत्तियां ये देख लीजिए, इसकी पत्तियों को एक जैसे कंजा होता है, कंजे के बराबर इसको बांट करके आप ताजे पानी के साथ या दूध के साथ आप ले लें, तो देखेंगे कि आपको 10 दिन 12 दिन के अंदर अंदर आपको ऑटोमेटिक ही पता चल जाएगा कि हमारे शरीर के अंदर क्या परिवर्तन हो रहा है, और आपको आराम लग जाएगा। चाहे वो धात पड़ने की शिकायत हो, या हमारी माताओं बहनों को हो, या पुरुष को हो, नाट नाइट फॉल की समस्या हो, और किसी भी प्रकार का डिप्रेशन हो, अगर दिमागी संतुलन आपका जो है गड़बड़ रहता है, बहुत चिड़चिड़ापन रहता है, बहुत गुस्सा आती है, तो ये तासीर इसकी ठंड होती है, ये जो है तासीर बहुत बढ़िया होती है। ये छरेटा है, पहचान लीजिए अच्छी तरीके से, इसको छरेटा के नाम से हम जानते हैं, और आपके क्षेत्र में इसको किस नाम से जानते हैं? ये बेल के रूप में होता है, ये देख पा रहे हैं, ये ये चढ़ा हुआ है, ये पेड़ में चढ़ा हुआ है, ये देख लीजिए, ये बेल में के रूप में होता है, और ये ये पूरा ये बेल छैली हुई है, देख लीजिए, ये इस तरीके से छैला रहता है। तो ये छरेटा है, पहचान लीजिए अच्छी तरीके से, ये है छरेटा। तो आप इसका प्रयोग करें, आप बांट लें, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप सुबह खाली पेट पी लीजिए, सुबह खाली पेट पीजिए, एक टाइम ही पीजिए, कोई बात नहीं। आप एक चिंगा के बराबर इसको बांट करके पी लीजिए, फिर देखिए इसके कितने बढ़िया फायदे हैं। तो ये आप जरूर इस्तेमाल करें, और ये बहुत मिल जाया करता है। ये पेड़ों में घास का कोई भी पेड़ होता है उसमें चढ़ जाता है ऊपर को, तो आप इसको ले सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखेंगे कि किसी भी प्रकार की धात पड़ रही हो, नाइट फॉल हो, आपका नींद ना आ रही हो, डिप्रेशन हो, तो ये सब शांत करने वाला है। तो ऐसी जड़ी बूटियों को इस तक का इस्तेमाल करें। सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।